प्रताब्र जिले के सालंगर थाना सरकल में एक नवजाद के मिलने से संसरी फेल गई है यहां पर थाना सरकल में इंसानियत को सर्मसार करने वाली ये घटना सामने आई है जिले के सालंगर थाना सेत्र के परनाला के जंगलों में कटिली जाड़ियों के बीच एक नवजाद मिला है सुचना पर मोके पर पुलिस पहुँची है पुलिस नवजाद को कबजे में लेकर स्वास्त के पहुँचा है महीं नवजाद सुबह पाया जाया है जो कि चार से पांच घंटे का बताया जा रहा है बोल पुलिस तरह से सवस्त है सालंगर थाना देकारी रबेस अभारी ने बताया कि मोबाईल के जरी सुचना मिली कि सारा सेत्र के पढ़नाला के जंगलों में कटिली जाडियों के बीच एक नवजाद मिला है इस पर पुलिस तरह स्वास्त के पहुँची है यहाँ पर ग्रामिनों बताया है कि सुबह वह जंगल से गुजर रहेते तो इन जाडियों से रोने की आवास सुना ही दिए यहाँ जाकर देखाया तो नवजाद दिखाई दिया है जिसे उन्होंने जाडियों के बिच से निकाला है पुलिस ने नवजाद को अपने कपजे में लेकर तुरन स्वास्त के पहुँचा है अहारीन बताया है कि स्वास्त केल बच चिकिस्वकों के निगरानी में नवजात पुरी तरह से स्वस्त है जाडियों में होने की वज़े से उसे हल्की खरोच आई है चिकिस्वकों के मताबिक नवजात 5-6 गंडे का है पुलिस अभी बता लागाने में जुटी हुई है कि अपने कलेजे को टुकड़े को इस तरह जारियों के बीच किस तरह एक माज छोड़ कर जा सकती एक बड़ा सवाल है खिलाल पुलिस ने प्रक्रण दशकर जाज सुरू कर दिये मरोज राड़ोर कांडल की आवाज प्रताब गड़ है कि बच्चा कैसे के पुलिस वालोगे बच्चा मिला रा जाम लेगें वो बच्चा यहां लेकर अग्याद बालत उसके लिए पच्चा स्वास्त है और अब उसको परताबर के लिए हायर सेंटर के लिए देखांगे लिए ताथ आट दोजार टेविस को आट थाड़े आट तुछ एक लंसम जरिया टेलिपन पड़ा हुआ था जिसको हमरा ले वस्पिटल सालमगड वस्पिटल लेकर आये इसमें आद इलाज इसको पताबर वस्पिटल रवाना किया गया है बच्चे अग्यात महिला द्वारा बच्चे को जनम के बाद में लावर इस हालत में छोड़ दिया है इसके खिलाफ प्रकं अबास वस्पिटल